आवश्यक है। इसलिए आवश्यक है कि राम मंदिर बन के जानते क्या संदेश देगा? दुनिया का इतिहास भरा पड़ा है कि भाई भाई की गर्दन काट के गद्दी पे बैठा, बेटा बाप को मार के गद्दी पे बैठा। यह दुनिया को यह संदेश देगा कि एक ऐसा भी महापुरुष है, एक ऐसे भी भगवान है, एक ऐसी महान संस्कृति है जहाँ पिता के एक वचन के लिए संपूर्ण राज्य छोड़कर बेटा जंगल में चला जाता है, जहाँ जिसको राज मिलने वाला होता है वो खड़ाऊ रख के शासन करने लगता है, दूसरा भाई जंगल में चला जाता है। यह संदेश देगा। और दूसरा संदेश जानते क्या देगा? आज दुनिया में देखिए क्या है, रशिया ने यूक्रेन पर अटैक किया हुआ है, हमास ने इसराइल पर अटैक किया हुआ है, चाइना ने पहले तिब्बत को एक्वायर किया, अब ताइवान के ऊपर नजर है, कुवैत को इराक ने कैप्चर कर लिया। एनेक्सेशन, सब्जुगेशन एंड डोमिनेशन, पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट है। भगवान राम ने क्या संदेश दिया? जब लंका को जीता, क्या एनेक्सेशन किया, अपने राज्य में मिलाया? नहीं। उसका सब्जुगेशन किया, कोई अपना डिप्यूटी अपॉइंट किया? नहीं। उसका कोई डोमिनेशन किया कि कोई उससे ट्रीटी रिक्वायर्ड? नहीं। कहा भाई अपने अपने धर्म का पालन करो, बस हम इतने ही में करते हैं। तो पूरी दुनिया को जियोपॉलिटिकल संदेश अगर कोई देगा तो वो ये देंगे। और मैं एक बात और कहना चाहता हूं, जो आपने कहा राम शब्द का अर्थ जानते क्या है? रम धातु से बना है। जैसे आपने हिंदी में और संस्कृत में शब्द सुना होगा रमणीक स्थान, रमता जोगी, यानी जिसमें चीज सेटल हो। राम शब्द का संस्कृत में अर्थ है रमनते इति रामः, अर्थात वह एलिमेंट जिसमें संपूर्ण संसार सेटल्ड है। और वो एलिमेंट का संघर्ष किससे है? दशानन से, दस मुख वाले रावण से, उसकी दस इंद्रियों की बहिर्मुखी पिपासा से। और राम उत्पन्न कैसे होंगे? राम के पिता क्या नाम है? दशरथ। तो दसों इंद्रियों को रखेंगे तब भगवान, तब डिवाइन एलिमेंट आपके अंदर उत्पन्न होगा, extrovert tendency of all the ten senses को डिस्ट्रॉय करेगा और धर्म स्थापित होगा। जब ये कहने लगते हैं ये राम वो राम, तो मुझे जानते क्या नजर आता है? वही बच्चों को एलिमेंट्री पढ़ाया जाता है, वन टू थ्री, फिर आगे जाके वो फ्यूचर में एमएससी मैथमेटिक्स भी करता है, बैलिस्टिक इक्वेशन भी बताता है। पर ये कहेंगे नहीं, नहीं वो बैलिस्टिक इक्वेशन है तो फिर तो वन टू नहीं पढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो तो अलग है। मैं पहले भी उदाहरण दे चुका हूं, four minus three equal to one होता है। आप सबने जब क्लास सेकंड थर्ड में एडिशन सब्सट्रैक्शन सीखा होगा, अगर आप थ्री माइनस फोर कर दें, टीचर डांट देती थी। बेवकूफ ये नहीं पता थ्री माइनस फोर नहीं हो सकता, पर थ्री माइनस फोर होता है माइनस वन। ये बताएँगे माइनस वन का स्क्वायर रूट होता है आई, जो सारी बैलिस्टिक इक्वेशंस का मेन अंक। तो उस लेवल पे पहुंचिए तो समझ में आएगा जिसको आप कह रहे हैं बचकाना है वो कितना आलिशान है, ये जाके समझ में आएगा। डॉक्टर कलाम से पूछिए तो माइनस वन के स्क्वायर रूट का अंतर समझ में आएगा। तो राम की कथा बहुत गहरी है और इसीलिए रामचरितमानस क्यों लिखा है? राम के चरित्र को मन में धारण करिए। रावण हर चीज में राम से बड़ा था जब राम लीला कर रहे थे, वैसे तो वो ईश्वर है, हर चीज में बड़ा, पैसे में बड़ा, उनके पास सोने की लंका, उसके बाद रावण रथी विरत रघुवीरा। अगर देखा जाए पावर में उनसे ज्यादा बड़ा, दस आदमियों की ताकत उसको, उनसे बड़ा पंडित, मुस्सा पंडित मुस्सा जोधा और ना कोई दूजा है, अपने शीशों को काट काट शंकर को मैंने पूजा है। वो कहता इतने बड़े पुजारी तो राम भी नहीं थे, फिर किस कारण से वो हार गया?
चरित्र में राम बड़े थे, इसीलिए तुलसी ने कहा राम चरित मानस। और चरित्र की याद दिलाएगा यह मंदिर जो सिर्फ़ भारत के लिए नहीं, पूरी मानवता के लिए श्रेष्ठतम मानवीय मूल्यों का प्रतीक होगा। इसलिए इक्कीसवीं सदी का महान भारत बगैर राम मंदिर के संभव नहीं था, इसीलिए अमृत काल के उषा काल में राम मंदिर उभर के सामने आ रहा है।
बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही, लेकिन आपने जी जो बात कही, सिया राम, सिया के बिना राम, सिया के बिना राम, मैं यही सवाल पूछ, सीताराम येचुरी जिनके नाम में भी सीता भी है राम भी है, अब उनको दिक्कत है, उनको लगता है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है।
उसका भी उत्तर दे दूँ? एक लाइन दे दूँ, अनुमति हो तो अनुमति हो तो दे दूँ। आ, मैं उसका भी जवाब दे दूँ। देखिए, बहुत लोग कहते हैं कि सिया राम, जय सिया राम बोला जाता है। नहीं, हमारे बोला जाता है सियावर रामचंद्र की जय, भगवान का नाम लेकर नमः पार्वती पतये हर हर महादेव।
जय।
मगर यहाँ पे क्या है, तो रामलला का मंदिर है। अभी तो रामलला है, बालक है, जब बड़े होंगे, विवाह होगा, तब सिया राम होंगे ना। अभी तो श्री राम ही है, राम लला है। तो जब राम मंदिर का बात आएगी, राम लला का मंदिर में तो जय श्री राम ही होगा। जब वो बड़े होकर राजा राम बनेंगे तो जय सिया राम होगा।
और जय Shri Ram is a battle cry, ये भी कुछ लोग कहते हैं। सीताराम येचुरी जिन्होंने कहा कि ये हमारे संविधान के खिलाफ है कि इस तरह से पूजन हो, इस तरह से उद्घाटन हो। भाई निमंत्रण आता तो दिक्कत, नहीं आता तो दिक्कत, दोनों तरफ मोदी की दिक्कत, गुस्सा राम पर क्यों?
नविका जी, मैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम का उपासक हूँ, मेरा नाम ही पवन कुमार है, तो मैं तो उनके साथ ही हूँ। पर कभी-कभी मुझे सुधांशु जी की बात से लगता है कि संविधान को हटा देना चाहिए। अब सारी प्रेरणा के स्रोत श्री राम है। मतलब इस देश में, इस महफिल में, इस अंजुमन में बहुत से ऐसे लोग हैं जो श्री राम को भी मानते हैं और चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम को भी मानते हैं, देवी को भी मानते हैं। तो मैं समझता हूं कि एक हद तक तो ये कहना सही है कि श्री राम इस देश की, जैसे मेरे मित्र रंगनाथन जी ने कहा, एक सिविलाइजेशनल वैल्यूज के प्रतीक हैं और हम हैं एक एंशिएंट सिविलाइजेशन और एक young nation. We are an ancient civilization. तो श्री राम का पूजन, उनके लिए एक भव्य मंदिर बनाने में कोई किसी को परेशानी नहीं होनी चाहिए। साथ में मैं ये कहना चाहता हूं कि सब चीज को दरकिनार करके अब श्री राम को कि वो हर चीज के वो आज प्रेरणा, यानी इस देश में अगर श्रीलंका के साथ हमारे संबंध बनने तो हम श्री राम जी के पास जाएँ, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। देखिए, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा नविका जी, श्री राम का असल स्वरूप ब्रह्म है, जो आप में भी है, हम में भी है, हर संप्रदाय में, हर समुदाय में है, सब में है। और एक श्री राम जी की खास व्याख्या है, जब उनकी पैदाइश होती है तुलसीदास लिखते हैं, भय प्रगट कृपाला दीन दयाला, वो कृपालु हैं। जब हम वो जो भजन सब गाते हैं, श्री रामचंद्र कृपालु भज, तो इसलिए एक श्री राम को एक वेपनाइज करने की जो कोशिश होती है, मैं समझता हूं कभी-कभी गलत हाथों में उसका दुरुपयोग ही होता है।
चंद्र कृपालु भजमन,
मैं, मेरा ये मानना है कि देश नाविका जी कमज़ोर अपने अतीत से नहीं होते, देश कमज़ोर होते हैं जिस तरह से उनको उनका अतीत पढ़ाया जाता है। सत्तर साल से हमें हमारा अतीत ये पढ़ाया गया है कि जो हमारे अगेंस्ट हिस्टोरिकल इनजस्टिसेस हुए हैं उनको माफ़ कर दो, उनको भूल जाओ। मैं बार बार, जैसे पवन जी ने बात करी कि सुधांशु जी जो चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन हट जाए, राम राज्य आ जाए, कॉन्स्टिट्यूशन के पन्नों पे जहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आर्टिकल है, उस पे एक इंस्क्रिप्शन है, इमेज है लॉर्ड राम सीता मैया के साथ और लक्ष्मण जी के साथ अयोध्या वापस लौट रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में इमेज है। और ये आप किस राम राज्य की बात करते हैं? राम राज्य का मतलब मैं जानता हूं जिस तरह से जस्टिस दिया गया हर किसी को, इतने एक्सट्रीम तक जस्टिस चला गया कि अपनी वाइफ को भी उन्होंने नकार दिया और जो कुछ कह रहा था उनके अगेंस्ट उसके, उसको जस्टिस देने के मतलब एब्सोल्यूट एक्सट्रीम।
ये तो वैसे महिलाओं को पसंद नहीं है वाल्मीकि जी का ये जो प्रसंग।
हाँ, पर मैं ये कहना चाह रहा हूं कि राम राज्य का मतलब है जस्टिस। ये कैसा जस्टिस है जहां पे हिंदुओं, ये कैसा राम राज्य आ गया है हिंदुओं के लिए जहां पे हिंदू अगर कहते हैं कि ये मंदिर हमारा है, ये हमें वापस दो, वो कोर्ट्स को भी अप्रोच नहीं कर सकते। जस्टिस के लिए कम से कम जजमेंट आपके अगेंस्ट जाए, फॉर जाए, वो अलग बात है। यहां पे तो आपने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लगा दिया है राम राज्य में, जहां पे आप कोर्ट के पास भी नहीं जा सकते। ये कैसा राम राज्य है जहां पे आपने सिर्फ टेम्पल्स को कंट्रोल किया है, जहां पे सात लाख हिंदूज अपने ही देश में, मेजोरिटेरियन स्टेट में, हिंदू राष्ट्र में रेफ्यूजीज हैं, ऐसे बहुत सारे।
हिंदू राष्ट्र मत बोलिए, ऑब्जेक्शनेबल है और हिंदू राष्ट्र से
<laughs>
नहीं, कमलनाथ तो बोल चुके हैं कि हाँ हाँ
बहुत,
पर मैं बस
लेकिन सैम
ठीक है।
सुधांशु जी खत्म करने वाला
पिट्रोडा जी
मुझे मालूम था आप
था,
कहते हैं
कमलनाथ के फॉलोअर हैं।
नहीं नहीं
मैं बस
मुझे बिल्कुल
नहीं, मगर
कमल के,
नहीं, मुझे मालूम था कि आप नरेंद्र मोदी जी के फॉलोअर
मगर हिंदू धर्म को,
ये
हैं।
sanatan dharm का उन्मूलन
कमल के
आप
भी कर चुके हैं।
फॉलोअर, ये
कमलनाथ के फॉलोअर कब से हो गए?
ना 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 ना,
नहीं नहीं,
कमल के फॉलोअर,
एक चेहरा यह है और एक चेहरा है इरेडिकेशन ऑफ sanatan dharm.
बिल्कुल नहीं, नहीं, नहीं,
बस मैं खत्म करने वाला
इसी दोहरे में निपट गए भाई।
आपको कमलनाथ के रेफरेंस की जरूरत नहीं पड़नी
नाविका
नहीं नहीं, पर
चाहिए।
जी, मैं बस माफ माफ कीजिए।
हिंदू राष्ट्र आपने कहा तो मैं कह रही हूं इस।